झारखंड, मैं हूं आपके साथ प्रीति सिंह। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे। सबसे पहले बात संसद भवन के उद्घाटन को लेकर। संसद के नए भवन के उद्घाटन का मामला supreme court पहुंच गया है। राष्ट्रपति से उद्घाटन कराए जाने को लेकर एक जनहित याचिका दाखिल की गई है। याचिका में ये निर्देश देने की मांग की गई है कि संसद के नए भवन का उद्घाटन भारत के राष्ट्रपति के हाथों किया जाना चाहिए। याचिका में ये भी कहा गया है कि राष्ट्रपति को उद्घाटन समारोह से बाहर करके सरकार ने भारतीय संविधान का उल्लंघन किया है।
संसद के नए भवन के उद्घाटन का मामला अब supreme court पहुंच गया है। एक जनहित याचिका दायर कर यह निर्देश देने की मांग की गई है कि नए भवन का उद्घाटन भारत के राष्ट्रपति के हाथों किया जाना चाहिए। वकील सी आर जयासुकिन की ओर से दायर याचिका में कहा गया है कि राष्ट्रपति संसद का अभिन्न हिस्सा है, ऐसे में उद्घाटन समारोह में उन्हें आमंत्रित न करना संवैधानिक सिद्धांतों के खिलाफ है। कहा गया है कि राष्ट्रपति को उद्घाटन समारोह से बाहर करके सरकार ने भारतीय संविधान का उल्लंघन किया है, संविधान का सम्मान नहीं किया जा रहा है। इसमें मांग की गई है कि संसद के नए भवन का उद्घाटन राष्ट्रपति के द्वारा किया जाना चाहिए। वहीं पार्लियामेंट की नई बिल्डिंग के उद्घाटन पर पचहत्तर रुपए का सिक्का भी लॉन्च किया गया। इस सिक्के के बीच में अशोक स्तंभ है। फ्रंट में नीचे सत्यमेव जयते लिखा है। पीछे की तरफ पार्लियामेंट की इमेज होगी और पार्लियामेंट कॉम्प्लेक्स देवनागरी लिपि में लिखा होगा। कांग्रेस समेत कई विपक्षी दलों का भी मानना है कि संसद की नई इमारत का उद्घाटन राष्ट्रपति के हाथों ही होना चाहिए।
जैसे जैसे भारत में नए संसद भवन के उद्घाटन की